Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं अभिलाष और आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट एसे को, और ये एसे होगा unemployment a challenge to internal security. ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकता है specially I B A C I O tier two के लिए। और इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट को जरूर देख लीजिएगा, इसमें आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मिल जाएंगे जिनको आप प्रिपेयर कर सकते हो, राइट। साथ ही साथ आपको प्रेसी और कॉम्प्रिहेंशन की भी एक्सरसाइज मिल जाएंगी इस प्लेलिस्ट में, उनको भी जाके आप वहाँ से प्रैक्टिस कर पाओगे, राइट। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप इसकी पूरी प्लेलिस्ट को वॉच कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप I B A C I O tier two के डिस्क्रिप्टिव बैच को ज्वाइन कर सकते हो, जो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको एसे, प्रेसियो, कॉम्प्रिहेंशन तीनों की प्रैक्टिस करा दी जाती है। सिक्सटी प्लस आवर्स की यहाँ पे लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस आपको मिल जाती हैं और ट्वेंटी फोर सेवन आप कभी भी अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। डेली बेसिस पे आपको टॉपिक दिया जाता है व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि आप उसको प्रैक्टिस कर सको, और उससे रिलेटेड कुछ कंटेंट भी आपको दिया जाएगा ताकि आप उसको आसानी से लिख पाओ। आपकी कॉपी भी रेगुलरली मैं खुद चेक करूँगा तो आपको समझ में आएगा आप क्या गलतियाँ कर रहे हो, और फीडबैक भी आपको मिलेगा उसके रिगार्डिंग, राइट। और रिकॉर्डेड वीडियोस जो हैं वो भी आपको ट्वेंटी फोर सेवन कभी भी रिवीजन के लिए मिल जाएंगे, उनको भी आप वॉच कर सकते हो। और गर्ल्स के लिए सेपरेट ग्रुप की सुविधा भी है, और टीयर टू होने तक आपका ये कोर्स कंटिन्यू चलेगा। तो इस कोर्स को आप जरूर इनरोल करिए, लिमिटेड सीट्स ही अवेलेबल हैं, तो बिल्कुल भी मिस मत करिए, राइट। और एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट्स भी मिल जाएगा आपको, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप इनरोल कर लेना। आपको डिस्काउंट कोड यूज़ करना है एस जी टेन, इस पर आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा, राइट दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को, let's start. शुरुआत दोस्तों हम लोग करेंगे इंट्रोडक्शन से, कैसे इस टॉपिक को आपको लिखना है, इलेबरेट करना है, ये देख लेते हैं। तो शुरुआत आप यहाँ पे कर सकते हो कोटेशन से, जैसे कि of all the aspect of social misery nothing is so heart breaking as unemployment. ठीक है, this statement by Jane Addams shows the vicious cycle of poverty and hunger that leads to crime and unethical activities in the society just because of unemployment. ठीक है, यहाँ पे आप बहुत ही आसानी से सिंपल टर्म्स में लिख सकते हो इस तरह से, और कोटेशन का यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे शुरुआत आप इस तरह से कर लोगे इसकी कोटेशन के माध्यम से, राइट। इसके बाद देखो, unemployment is a very big social problem faced by each and every country of the world. ठीक है, यानी अनएम्प्लॉयमेंट क्या है, एक सोशल प्रॉब्लम है, और ये केवल इंडिया की ही प्रॉब्लम नहीं है, पूरे देश की प्रॉब्लम है, पूरे विश्व की प्रॉब्लम है। हर एक कंट्री जो है विश्व में कहीं ना कहीं अनएम्प्लॉयमेंट का सामना कर रही है, सोशल प्रॉब्लम को कहीं ना कहीं फेस कर रही है, right. Covid nineteen has added the fuel to the existing situation due to which lots of people get unemployed and lost their jobs. ठीक है, अब कोविड नाइन्टीन की वजह से क्या हुआ कि जो एग्जिस्टिंग सिचुएशन है वो और भी ज़्यादा वर्स हो गई है। ठीक है, जो लोग हैं, लोगों की जॉब चली गई है, लोग अनएम्प्लॉयड हो गए हैं just because of COVID nineteen. ठीक है, तो यहाँ पे लॉकडाउन
कोविड नाइन्टीन का भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा है अनएम्प्लॉयमेंट पर। तो यहाँ पे दोस्तों आप बता सकते हो इस तरह से शुरुआत में यहाँ पे लिख सकते हो ओवरव्यू देते हुए बेसिकली, राइट।
It is a situation when a skilled person wants to do a job but can not find it. ठीक है, अब अनएम्प्लॉयमेंट होता क्या है यहाँ पे बता सकते हो कि एक सिचुएशन होती है जब कोई स्किल्ड पर्सन जो है वो जॉब करना तो चाहता है लेकिन उसको मिलती नहीं है जॉब। ठीक है, तो ऐसी सिचुएशन को हम लोग बोलते हैं अनएम्प्लॉयमेंट, राइट। हिंदी में इसको बेरोजगारी बोला जाता है, राइट दोस्तों। तो शुरुआत आप इंट्रोडक्शन में इस तरह से बढ़िया तरीके से स्टार्टिंग कर
सकते हो, थोड़ा सा यूनिक तरीके से होनी चाहिए जिस तरह से यहाँ पे की गई है। आगे दोस्तों बढ़ते हैं बॉडी सेक्शन में। India is one of the developing countries which is suffering from huge unemployment problem. ठीक है, यानी इंडिया जो है वन ऑफ डेवलपिंग कंट्रीज है जो कि अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम से जूझ रही है, एक तरह से कह सकते हैं आप, right. Unemployment does not that the person does not have any work और
only mean job. In the same way unemployment also include people working in areas
out of their expertise और स्किल्स। ठीक है, अब अनएम्प्लॉयमेंट का महत्व क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट का मीन क्या होता है, ये भी आप यहाँ पे बता सकते हो। अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब केवल यही नहीं है कि जो पर्सन है उसको कोई काम नहीं मिल रहा है या फिर उसको जॉब नहीं मिल रही है। अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब ये भी होता है कि जो लोग काम कर रहे हैं लेकिन वो अपनी एक्सपर्टाइज या फिर स्किल्स के बाहर काम कर रहे हैं, यानी उनको एक्सपर्टाइज, जिस चीज़ में उनका एक्सपर्टाइज है उस फील्ड में काम नहीं मिला और वो कुछ और काम कर रहा है, तो वो भी एक तरह की अनएम्प्लॉयमेंट होती है, राइट।
यहाँ पे दोस्तों आप
इस तरह से इसके बारे में बता सकते हो। अनएम्प्लॉयमेंट के बेसिकली जो अदर अदर फेसेट्स हैं उनको भी यहाँ पे इलेबोरेट कर सकते हो, राइट। इसके अलावा देखो, there are various types of unemployment. Unemployment भी कई तरह की होती है, जैसे कि यहाँ पे टाइप्स बता सकते
such as disguise unemployment, seasonal unemployment,
हैं, open unemployment, technological unemployment, structural unemployment. ठीक है, मतलब ये सारे टाइप्स हैं अनएम्प्लॉयमेंट के। Besides some other types of unemployment are cyclic unemployment, under unemployment, urban unemployment, chronic and casual unemployment. ठीक है, जो टाइप्स हैं वो सब यहाँ पे आप इस तरह से बता सकते हो, ज़्यादा इलेबोरेट करने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट टाइप बता दो रहेगा।
sufficient.
ठीक है, चाहो तो एक दो को इलेबोरेट भी कर सकते हो अगर आप चाहो तो, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, राइट। तो आपको एक बार बताना जरूर है कि टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट कौन क्या क्या होती हैं, राइट। इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग, some major causes of unemployment. और अब कॉजेज क्या है, किस कारण से अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा हो रही है, राइट। तो बेसिक चीज़ें आप बता सकते हो, कोविड नाइन्टीन तो है ही, उसकी वजह से भी, भी है। इसके साथ ही साथ हाई पॉपुलेशन एंड इलिटरेसी, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो यही है, हाई पॉपुलेशन है इंडिया की, इंडिया की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, साथ ही साथ इलिटरेसी भी है यहाँ पे, इसकी वजह से जो प्रॉब्लम है वो और ज़्यादा बढ़ जाती है।
इसके अलावा defective education system of India leads to inadequate skill development that don't provide better job opportunities in the market. ठीक है, अब जो एजुकेशन सिस्टम है वो इतना इफेक्टिव नहीं है, जिसकी वजह से क्या होता है कि प्रॉपर स्किल डेवलपमेंट नहीं हो पाता, और फिर जब प्रॉपर स्किल्स नहीं होगी तो मार्केट में या फिर जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं उसके हिसाब से जो पर्सन है वो फिट नहीं बैठता, इसकी वजह से वो अनएम्प्लॉयड रह जाता है। ठीक है, तो ये भी एक बड़ा इशू है। इसके अलावा insufficient industrial development and most of the population is indulge in unorganised sector that did not provide any job security. ठीक है, अब देखो insufficient industrial development, industrial development उतना तेज़ी से हो नहीं रहा है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट एक तरह से ठप है, रुका हुआ है। ठीक है, इसके साथ ही साथ ज़्यादातर लोग जो है वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में या फिर आप कह सकते हो प्राइवेट सेक्टर में है, जिसकी वजह से आप ये कह सकते हो कि वहाँ पे जॉब इनसिक्योरिटी है, जॉब की प्रॉपर सिक्योरिटी नहीं है, राइट। इसके अलावा women are bound by social barriers and thus have less participation in the market workforce. ठीक है, वुमेन जो हैं उनमें भी सोशल बैरियर्स हैं उनके प्रति भी, और उन उनका ज़्यादातर वर्कफोर्स में पार्टिसिपेशन नहीं हो पाता है, राइट। तो ये भी एक बड़ा कारण है अनएम्प्लॉयमेंट का। इसके अलावा low rates of savings and investment also causes less job opportunities. ठीक है, अब इन्वेस्टमेंट और सेविंग कम होने की वजह से जो है जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी क्या होती जाती हैं, कम होती चली जाती हैं। ठीक है, तो ये भी एक बड़ा कारण है, इसको भी यहाँ पे आप इलेबोरेट कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे सभी मेन कॉजेज आपने बता दी कि कॉजेज क्या क्या हैं अनएम्प्लॉयमेंट को लेकर के। आगे दोस्तों बढ़ते हैं। इसके अलावा चैलेंजेस क्या हैं जो इंटरनल सिक्योरिटी को प्रभावित कर सकते हैं। Unemployment can pose many challenges to internal security of India, such as, अब यहाँ पे बता सकते हो किस तरह से, the vulnerable unemployed youth can move on wrong track and get addicted to drugs, gambling, theft and other immoral acts that leads to fatal consequences in their life. ठीक है, यानी जो वल्नरेबल अनएम्प्लॉयड यूथ हैं वो क्या रॉन्ग ट्रैक पे जा सकते हैं, गलत रास्ते पे जा सकते हैं, ड्रग एडिक्ट हो सकते हैं, गैम्बलिंग, थेफ्ट और अदर इमोरल एक्ट्स में इन्वॉल्व हो सकते हैं। इनकी वजह से क्या होगा, वो उनके उसका कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ही ज़्यादा फैटल होगा, घातक होगा और उसकी उनकी लाइफ पर भी काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा, right. Unemployed youth may be enticed by anti social elements. दूसरा क्या है यहाँ पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, दूसरा सबसे बड़ा चैलेंज क्या है कि अनएम्प्लॉयड यूथ जो है पूरी तरह से फ्रस्ट्रेटेड होंगे तो उनको आसानी से जो एंटी सोशल एलिमेंट्स वो इंटाइज कर लेंगे, उनको एक तरह से लुभा सकते हैं। And they may become part of insurgent groups, Naxalites और एनी अदर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, तो इस तरह से वो क्या कर सकते हैं कि जो ऐसे एंटी सोशल एलिमेंट हैं वो इस तरह से ऐसे ग्रुप्स में उनको एक तरह से वो ज्वाइन कर लेंगे। अगर इस तरह के यूथ को थोड़ा सा इंटाइज किया जाएगा तो वो एक तरह से भ्रमित हो सकते हैं, राइट। तो इंसर्जेंट ग्रुप्स, नक्सलाइट या फिर अदर टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन भी वो ज्वाइन कर सकते हैं, राइट।
In this way they can become a threat to their own nation. ठीक है, यानी कि इस तरह से वे अपने ही नेशन के खुद लिए वो एक थ्रेट बन जाएंगे, खतरा बन जाएंगे। And overall harming the economy, और उससे क्या होगा, हमारी जो इकोनॉमी है, हमारी सोसाइटी है, उस पर काफ़ी अधिक प्रभाव होगा, उसको हार्म होगा, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे दोस्तों आप बता सकते हो कि जो अनएम्प्लॉयमेंट है उसकी वजह से इंटरनल सिक्योरिटी कैसे प्रभावित हो सकती है, राइट। इसके अलावा देखो, the government has taken this problem very seriously and have taken various measures to reduce unemployment. अब गवर्नमेंट ने भी इसको लेकर के काफ़ी एक तरह से जागरूकता दिखाई है, इसको सीरियस लिया है मैटर को, साथ ही साथ कई सारे ऐसे मेजर्स निकाले हैं जिससे कि अनएम्प्लॉयमेंट कम हो, राइट। अब आप यहाँ पे गवर्नमेंट से रिलेटेड इनिशिएटिव्स बता सकते हो, जैसे कि some of these schemes include Atmanirbhar Bharat Abhiyan, Integrated Rural Development Programme, Jawahar Rozgar Yojana, Nehru Rozgar Yojana, development of organised sector, small and cottage industries, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, MNREGA etcetera. ठीक है, ये सभी जो है एक तरह से अनएम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड या एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ की तरह आप कह सकते हो, ये सभी स्कीम्स हैं जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करती हैं। तो इसकी इन सभी स्कीम्स के थ्रू जो है लोगों को आत्मनिर्भर बनाया जा रहा है और एक तरह से उनको जो है एक रोजगार का साधन दिया जा रहा है, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे आप इसको भी बता सकते हो, एक्सप्लेन कर सकते हो। इसके अलावा देखो, there is a need of revamping education through new education policy. ठीक है, यानी कि अभी करंट सिचुएशन जो है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो आई है उसके थ्रू जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है उसको रीवैम्प करने की ज़रूरत है, उसमें बदलाव लाने की ज़रूरत है, right. It will help in skill development and rural development is also necessary. ठीक है, अब इसके द्वारा क्या होगा, इससे स्किल डेवलपमेंट बढ़ेगा, साथ ही साथ रूरल डेवलपमेंट को भी, रूरल डेवलपमेंट भी नेसेसरी है, उसको भी कंसिडर करना किया जाना चाहिए, right. Women's education can change the society. Speedy process of job recruitment can decrease the burden on the youth and can solve the problem to a great extent. ठीक है, यानी कि वुमेन्स एजुकेशन जो है एक तरह से हमारी सोसाइटी में काफ़ी बदलाव ला सकती है। इसके साथ ही साथ जो रिक्रूटमेंट का प्रोसेस है वो तेज किया जाना चाहिए, फास्ट किया जाना चाहिए, जिससे क्या है जो बर्डन है यूथ पे वो कम होगा, साथ ही साथ जो ये प्रॉब्लम है अनएम्प्लॉयमेंट की वो भी काफ़ी हद तक रिड्यूस होती जाएगी, राइट। तो इस तरह से दोस्तों आप इस टॉपिक को बेस्ट तरीके से लिख सकते हो और एक्सप्लेन कर सकते हो, राइट। तो I hope आप लोग समझ पाए होंगे किस तरह से इसको लिखना है। अगर ये टॉपिक आपके एग्जाम में आता है तो किस तरह से आप इसको लिखोगे, राइट दोस्तों। तो इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहिए, इसी तरह से लिखते रहिए और I hope आपको समझ आ गया होगा बेस्ट तरीका क्या है इस टॉपिक को लिखने का। साथ ही साथ आप लोग दोस्तों इन बुक्स को ले सकते हो जो आपको एसे, प्रेसियो, कॉम्प्रिहेंशन तीनों के लिए मिल जाएगी। एसे में आपको यहाँ पर हंड्रेड प्लस एसे के टॉपिक्स मिल जाएंगे और सिक्सटी प्लस आपको प्रेसी और कॉम्प्रिहेंशन के टॉपिक्स भी मिल जाएंगे जिनको आप प्रैक्टिस कर सकते हो, राइट। तो इन बुक्स को आप ले सकते हैं, लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड होंगी सारी बुक्स और आपको विद इन वर्ल्ड लिमिट मिलेंगी और लोएस्ट कॉस्ट में बुक्स आपको मिल जाएंगी, एडिशनल थर्टी परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स पे इन बुक्स को ले सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को और भी बेहतर तरीके से कर सकते हो, राइट फ्रेंड्स। तो इसके साथ ही साथ आप लोग टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लेना है, यहाँ पे आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाती है, तो ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो, राइट। और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो, राइट फ्रेंड्स। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.